जय हिंद दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल टेक्निकल डीसी में। दोस्तों आज हम बात करेंगे टी ट्वेल्व एक्स आयरन के बारे में। यदि आपने T twelve X iron purchase किया है, जो कि बहुत ही ज़्यादा कॉस्टली आयरन है, इसको हर टेक्नीशियन अफोर्ड नहीं कर पाता है, ठीक है दोस्तों। अगर ये डेड हो जाता है तो आपको किस तरह से इसको सॉल्व आउट करना होता है, इसके अंदर कितने तरह के फॉल्ट आते हैं। ये कंप्लीट डेड हो गया, हमारे इंस्टीट्यूट का ये आयरन है जो कि डेड हो गया। ओनली इसमें बैक लाइट का रेड लाइट इंडिकेट हो रहा है, मतलब रेड लाइट आपका जल रहा है, इस डिस्प्ले में कुछ भी शो नहीं हो रहा। इसको जानेंगे कि अगर आपके पास भी कोई टी ट्वेल्व एक्स आयरन है जो कि खराब हो गया है और बहुत कॉस्टली होने के साथ साथ हम इसे कैसे स्टेप बाय स्टेप रिपेयर करते हैं। इसमें S M P S board का इस्तेमाल किया गया है और उसे किस तरह से फुल तो वो स्टेप बाय स्टेप ऐसे ही फॉलो करना होगा। वीडियो अच्छी लगे चैनल सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक। ऐसी वीडियो में आपके लाता रहे जिससे आपका कुछ ना कुछ तो फायदा हो। और हमारा ऑनलाइन ऑफलाइन क्लास दोनों स्टार्ट होने वाला है 10 फरवरी से, आप अपनी सीट को बुक करा सकते हैं इस नंबर पर। चलो देख लेते हैं टी ट्वेल्व एक्स को किस तरह से रिपेयर करते हैं। दोस्तों जैसे हमारे टी ट्वेल्व एक्स है जो कि हमने यहाँ से इसको ऑन किया है, ठीक है, ये आपका ऑन हो गया है, आप देख सकते हैं ऑन हो रहा है और यहाँ पर हमारा कोई भी डिस्प्ले में इंडिकेशन आपका नहीं हो रहा, ठीक है, ये डिस्प्ले पूरा डेड है। तो सबसे पहले आपको स्टेप बाय स्टेप समझना होता है कि जो इसका मेन सर्किट है, जिसे आप एस एम पी एस इसमें सर्किट का इस्तेमाल किया गया है, ठीक है, आप ये कह सकते हैं S M P S board है। तो यहाँ से आउटपुट में हमको 23 वोल्टेज आउटपुट मिलना चाहिए। तो पहले हमने ऑन किया है, एक बार वोल्टेज चेक कर लेते हैं कि वोल्टेज हमको मिल रहा है कि नहीं, ठीक है। तो हम अपने मीटर को सेट करेंगे डीसी वोल्टेज पर। तो यहाँ पर हम डीसी वोल्टेज चेक करेंगे क्योंकि देखो हमारा ये इंडिकेट हो रहा है तो हमको यहाँ पर वोल्टेज मिलना चाहिए। देखो यहाँ पर हमको 23 मतलब अप्रॉक्स 24 वोल्टेज करीब हमको मिल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा जो ये अंदर का सर्किट है जो कि S M P S circuit है वो एकदम ओके है, वहां से आपका 24 वोल्टेज आपका आउटपुट हो रहा है जो कि ओके है। अब इसके बाद आपका ये जो प्रॉब्लम है वो आपका इस सर्किट से है, इस सर्किट की वजह से हमारा ये डिस्प्ले काम नहीं कर रहा क्योंकि इसका आउटपुट ओके है, क्योंकि हमने अभी इसका वोल्टेज चेक कर लिया कि जहां से ये वायर आए हैं वो बोर्ड एकदम ओके है, इस बोर्ड में कोई प्रॉब्लम नहीं है। यदि आप, यदि आपके वोल्टेज यहाँ पर नहीं मिलते हैं तब आपको एक बार अपने अंदर के बोर्ड को चेक करना होगा क्योंकि इसमें एक्चुअल प्रॉब्लम क्या है, हमारा वोल्टेज आउटपुट क्यों नहीं हो रहा। तो यहाँ पर आउटपुट हमारा हो गया है। अब हम समझेंगे एक्चुअल हमारा डिस्प्ले किस तरह से वर्क करेगा, मतलब ये जो सर्किट है इसको कंपनी ने किस तरह से बनाया गया है वो हम समझ लेते हैं।
जैसे आपका कोई भी कंपनी किसी भी सर्किट को रिपेयर करती है, सबसे पहले यहाँ से हम इसको एसी वोल्टेज देते हैं। तो मान लो कि आपका ये आपका एसी वोल्टेज यहाँ से इसको दिए जाएंगे, डायरेक्ट करंट, ठीक है। ये हमारा सर्किट है जो कि हमको यहाँ पर 24 वोल्टेज आउटपुट में देता है, जहाँ की, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा आउटपुट में 24 वोल्टेज हो गया, ठीक है। ये फीडबैक है। अब आपका 24 वोल्टेज हमको यहाँ मिलेगा। तो हमने यहाँ से हमारा एसी वोल्टेज आपका घर का लाइट का जो भी आता है, ठीक है, अप्रोक्स मैंने लिख दिया, ये वोल्टेज इसके अंदर गया। यहाँ से आपका ये वोल्टेज ये बोर्ड से, ठीक है, इस बोर्ड से कन्वर्ट होकर हमको यहाँ पर डीसी वोल्टेज मिलेगा 24। तो यहाँ से हमको ये माइनस हो गया और ये आपका प्लस हो गया, ठीक है। ये एक एनसी या फीडबैक कह सकते हैं। तो हमको ये 24 वोल्टेज यहाँ पर मिल गया, ठीक है। ये आपका सर्किट ने इनपुट में एसी वोल्टेज दिया इसको इतना, और हमें आउटपुट में हमको ये वोल्टेज मिल गया। इसका मतलब हमारे बोर्ड का ये ठीक है, क्योंकि हमारा लाइट इंडिकेट चल रहा है और हमने वोल्टेज भी चेक कर लिया। अब हमारा प्रॉब्लम है वो इस बोर्ड का है, ठीक है। अब आप देखेंगे इस बोर्ड के अंदर एक डिस्प्ले लगा हुआ है, ठीक है। डिस्प्ले का मतलब होता है कि एक्चुअल इसके अंदर जो डिस्प्ले है वो कीपैड फोन का काम किया है। कीपैड फोन में डिस्प्ले लगता है, वही डिस्प्ले का इसमें यूज किया गया। तो इसका मतलब हमारा कीपैड फोन की लाइट कितने वोल्टेज पर ऑन होती है, तो पहले आपको ये समझना होगा। समझो ये सेकंड बोर्ड आपका यहाँ पर है और ये आपकी डिस्प्ले है कीपैड हैंडसेट की। कीपैड हैंडसेट की डिस्प्ले है जिसमें आपके मान लो दो वायर हैं, एक आपका ए और एक के, एनोड और कैथोड। अब इसको ऑन होने के लिए कितना वोल्टेज चाहिए कम से कम, तो जैसे आपका मान लो कि आपका ये आपका 3.3 से लेकर आपका 3.7 तक ये डिस्प्ले आपका ऑन हो जाता है, ठीक है। ये वाला डिस्प्ले ऑन हो जाता है। जैसे एंड्रॉइड सेट में आप चार्जर लगाते, चार्जर लगाने के बाद विद्युत पावर भले ही आपका कम बनता है, फिर भी आपका एमआई का लोगो आ जाता है। ऐसे ही इस तरह से मान लो कीपैड सेट में आपकी लाइट इतने वोल्टेज पर काम करती है, या ये कह लो कि ये जो बोर्ड है वो आपका एक तरह का कीपैड फोन है, कीपैड फोन का ही प्लेट इसके अंदर लगा दिया गया है। ये मान के चलो, बस इसको वोल्टेज देना है जिससे हमारा फोन ऑन हो सके, तो ये डिस्प्ले हमारी ऑन हो सके, ठीक है। तो डिस्प्ले को ऑन होने के लिए ये वोल्टेज चाहिए। अब हमको इस वोल्टेज से ये वोल्टेज कन्वर्ट करना है, ठीक है, तो इसके लिए ये कंपनी करती क्या है, यहाँ पर यूज करती है बक कन्वर्टर। तो देखो यहाँ पर अगर आप थोड़ा देखेंगे तो यहाँ पर इन्होंने एक बक कन्वर्टर का इस्तेमाल किया गया है। ठीक है, यहाँ पर एक आईसी लगाई है छह लेग का, एक डायोड है, एक कॉइल है। तो यहाँ पर इन्होंने बक कन्वर्टर का इस्तेमाल किया गया है। ठीक है, बक कन्वर्टर आपका वही है जो पावर आईसी के पास बक कॉइल लगते हैं, जहाँ से वोल्टेज को कम किया जाता है, तो सेम उसी तरह से यहाँ भी यूज किया गया है। तो अब मैं मान लेता हूं कि यहाँ से कंपनी के डेवलपर ने एक बक कन्वर्टर का इस्तेमाल करके हमें 5 वोल्टेज दिया है, क्योंकि ये सारे वोल्टेज सीरीज में होते हैं इलेक्ट्रॉनिक में, ज्यादातर इस तरह से होगी वोल्टेज, 5 वोल्टेज पर कोई सर्किट काम करेगा या 3.3 पर कोई सर्किट हमारा काम करेगा। तो पहले हमको 24 वोल्टेज से 5 वोल्टेज बनाने होते हैं। तो यहाँ पर हम चाहें तो एक अठहत्तर जीरो पांच एक आईसी होता है, ठीक है, जो कि आपका दिखने में कुछ इस टाइप का होता है, इस टाइप का। ठीक है, इस आईसी के अंदर आप ये, इसका मतलब है कि आप 78 वोल्टेज इसको डीसी वोल्टेज दे सकते हो, ये आउटपुट में आपको 5 ही वोल्टेज आपको देगा। ठीक है, 5 ही वोल्टेज आपको यहाँ पर देगा। तो हमारा तो ये 24 है वोल्टेज, तो हम इसको देंगे तो हमको 5 वोल्टेज और, और नॉर्मली आराम से मिल जाएगा यहाँ पर। तो इसमें क्या है, ये सर्किट हमारा डेड है। अभी हमको चेक करना है कि सर्किट से हमारा 5 वोल्टेज आउटपुट होता है कि नहीं। पहले हमको 5 वोल्टेज बनाना होगा। समझो कि हमने अगर इसमें ये लगा दिया तो 24 वोल्टेज से हमारा ये हो गया और यहाँ से हमारा 5 वोल्टेज आउटपुट हो जाएगा। मान लो कि इस आईसी ने 5 वोल्टेज आउटपुट कर दिया। अब हमारा अभी भी डिस्प्ले ऑन नहीं होगा, क्योंकि इस डिस्प्ले का मान चलो ये इस डिस्प्ले को ऑन करने का सीपीयू है, जैसे कीपैड सेट में सीपीयू होता है, सारा कंट्रोल करता है, ऐसे ही डिस्प्ले तो ऑन करना है तो पूरा सर्किट बनाया गया होगा। जैसे हमारे कीपैड सेट में भी डिस्प्ले बनाने के लिए पूरा सर्किट बनाया जाता है, जब डिस्प्ले दिखता है उसमें नंबरिंग दिखते हैं, ऐसे ही उसका ये सीपीयू है। तो इसको ऑन होने के लिए कितने वोल्ट चाहिए, केवल इतना। ठीक है, अभी ये 5 वोल्टेज तक कन्वर्ट किया गया है, तो इसके लिए फिर कंपनी एक आईसी का फिर इस्तेमाल करती है, जो कि आपकी एक 3 लाख की आईसी होती है, जिसमें इनपुट में ये मिलता है और आउटपुट में आपको 3.3 वोल्टेज आउटपुट में मिल जाता है। तो जैसे 3.3 वोल्टेज मिलेगा तुरंत ये डिस्प्ले आपकी जल जाएगी और, और यही वोल्टेज सीपीयू को मिल जाएगा। जैसे सीपीयू वर्क करेगा और आपके डिस्प्ले को ऑन कर देगा। तो पहले हम इसको समझ लेते हैं स्टेप बाय स्टेप, फिर हम काम करेंगे कि हमारे प्रॉब्लम एक्चुअल कहाँ पर है। तो इस तरह से आपका कोई भी छोटा वोल्टेज ऐसे बनाया जाता है। तो पहले हम लगाते हैं चार्जर।
ये चार्जर लगा दिया, ठीक है। अब हम पहला वोल्टेज चेक करेंगे यहाँ पर कि हमको यहाँ पर कितना वोल्टेज मिल रहा है। तो अभी हमने मीटर को सेट किया है अपने डीसी वोल्टेज पर, आप देख सकते हैं, ठीक है। डीसी वोल्टेज पर ये हमारा मीटर सेट है और हम वोल्टेज चेक कर लेते हैं पहले। तो पहले हम वोल्टेज चेक करेंगे यहाँ पर। देखो यहाँ पर हमको तेईस वोल्टेज मिल रहा है, मतलब कि हमारा चौबीस वोल्टेज अप्रोक्स हमको मिल रहा है, मतलब यहाँ तक हमारा लाइन ओके है। अब हमको इस वोल्टेज को कम करना है, तो यहाँ पर कंपनी ने देखो यहाँ पर कंपनी ने बक कन्वर्टर का इस्तेमाल किया गया। यहाँ पर एक बक कन्वर्टर का इस्तेमाल किया गया जिससे वोल्टेज को कम कर कर फाइव वोल्टेज बनाया जा सके। तो हम यहाँ पर ये भी लगा सकते हैं, अगर आपके पास ये नहीं है तो कोई इशू नहीं, पहले हम फाइव वोल्टेज चेक कर लेंगे। अब देखो फाइव वोल्टेज को कम करने के लिए कंपनी ने यहाँ पर एक ये छोटा सा आईसी लगाया हुआ है। इसके एक साइड फाइव वोल्टेज आएगा और एक साइड आपको थ्री पॉइंट थ्री। देख लेते हैं फाइव वोल्टेज मिल रहा है कि नहीं। माइनस लगाएंगे यहाँ पर और हम यहाँ पर चेक कर लेंगे इसके इस पॉइंट पर। देखो यहाँ पर हमको कुछ भी वोल्टेज नहीं मिल रहा और इसका आउटपुट में भी कोई वोल्टेज नहीं मिल रहा हमको, जबकि हमको इस पर 3.3 वोल्टेज आउटपुट होना चाहिए। इसका मतलब है कि हमारा ये सर्किट जो डेड है वो इसीलिए है क्योंकि हमको हमारे कीपैड को ऑन होने के लिए 3.3 वोल्टेज नहीं मिल रहा, जो कि यही से आईसी को ऑन करता है और डिस्प्ले हमारा जब भी ऑन होगा। तो हमारा सर्किट ये कंप्लीट खराब हो गया है इसके अंदर, क्योंकि हमारा 5 वोल्टेज एक्चुअल आउटपुट ही नहीं हो रहा यहाँ से। अब हमें इसके लिए या तो हम ये आईसी लगा सकते हैं, नहीं तो हमारे पास एक बक कन्वर्टर होते हैं इस टाइप के। ये आपका एक बक कन्वर्टर है जो कि इसके अंदर भी आप 78 वोल्टेज दे सकते हैं और आप आउटपुट में जितना आपको वोल्टेज चाहिए उतना वोल्टेज आप यहाँ से ले सकते हैं। इसके अंदर ये लगा है एक रजिस्टर है, इसको आप घुमाकर प्रीसेट बोल सकते हैं, घुमाकर वोल्टेज को कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो हमको इससे 5 वोल्टेज इसके लिए आउटपुट में चाहिएगा। आउटपुट जब हम इसको 5 वोल्टेज हमारा इस आईसी को मिल जाएगा तब हमारा 3.3 वोल्टेज आउटपुट हो जाएगा और हमारा डिस्प्ले जल जाएगा। चलो एक बार देखते हैं इसको लगाकर कि हमारा काम करता है कि नहीं, क्योंकि हमारा बक कन्वर्टर जो कि यहाँ से यहाँ तक बनता है वो खराब हो गया, इसीलिए हमारा डिस्प्ले इंडिकेट नहीं कर रहा। ठीक है, इसमें शॉर्टिंग नहीं है बोर्ड में, ये कंप्लीटली चेक कर लिया है। अब जो हमारे पास आयरन है वो हमारा ये है टी टू वन जीरो, इससे इसका जंपर लगाएंगे। ठीक है, इसका केबल को हम इसमें लगा लेते हैं, एक बार थोड़ा सा हटा लेते हैं मीटर को और ये केबल को यहाँ लगा लेते हैं। ठीक है, इसके अंदर इससे हमारा ये ऑन हो सके। तो ये देखो ये हमारा ऑन है। ठीक है, इसको कंप्लीटली डिस्प्ले को ऑन होने के लिए 3.3 वोल्टेज सप्लाई मिल रही है, इसीलिए ऑन हो रहा है। अब हम क्या करेंगे, अपने बक कन्वर्टर को यूज करेंगे। तो इसके लिए सिंपल पहले हम को करना क्या है, माइनस से माइनस को जोड़ लेंगे क्योंकि दोनों में ही माइनस चाहिएगा, ठीक है। देखो यहाँ पर ये जो रेड वायर है वो यहाँ पर लिखा हुआ आउटपुट, यहाँ पर आउटपुट लिखा हुआ, यहाँ से आपका जितना वोल्टेज चाहे उतना आप कम ज़्यादा इससे घुमाकर कम या ज़्यादा कर सकते हैं, ठीक है। और ये है इसका इनपुट, इनपुट में आप यहाँ पर 78 वोल्टेज तक दे सकते हैं डीसी, और आउटपुट आउटपुट में जितना चाहिए उतना आप ले सकते हैं, ठीक है। ये भी एक तरह का बक कन्वर्टर का तरह ही इस्तेमाल करते हैं। तो हम यहाँ पर इसको सेट करेंगे, ठीक है। तो पहले हम दोनों को एक बार ग्राउंड से ग्राउंड अटैच कर लेते हैं। आपने ये दोनों वायर कर लिए हैं क्योंकि हमको ये तो लगाना है इसके इनपुट में, और यहाँ से हमको 5 वोल्टेज मिलेंगे जो कि हम डायरेक्टली इस आईसी को देंगे, क्योंकि इस आईसी के एक साइड में हमको 5 वोल्टेज मिलना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर बक कन्वर्टर का इस्तेमाल किया गया है जो कि हमारा 5 वोल्टेज बनाएगा। उसके बाद ही हमारे डिस्प्ले को ऑन होने के लिए 3.3 वोल्टेज मिलेगा। तो हम करेंगे क्या, इसमें यहाँ पर ये हमने माइनस कर दिया, ठीक है, ये माइनस हो गया। अब हमको ये तो इनपुट है, मतलब यहाँ पर आप डीसी वोल्टेज को दे सकते हैं 78 तक, और ये आपको आउटपुट में जितना आपको वोल्टेज चाहिए उतना आप इसे घुमाकर प्रीसेट को कर सकते हैं। मैंने प्रीसेट सेट किया हुआ है 5 वोल्टेज, वो अभी चेक कर लेंगे। अभी हम अब हम इसको लगाते हैं अपने यहाँ पर, तो देखो ये हमारा लग चुका है, ठीक है। ये प्रीसेट हमने लगा दिया, अपना अपना सर्किट लगा दिया है। अब ये है आउटपुट, आउटपुट हमको 5 वोल्टेज चाहिए, तो 5 वोल्टेज हमने इसमें इसके अंदर सेट करके रख चुके हैं। अभी हम चेक कराएंगे। अब हम इसको लगाएंगे क्योंकि हमें इस आईसी के इस पॉइंट पर मिलना चाहिए, ठीक है। ये माइक्रोस्कोप की तरह जूम करेंगे तो ये दिख जाएगा आपको, ये लाइन इस आईसी के अंदर जाता है इसे ऑन करने के लिए। अब देखो ये भी वोल्टेज हमने यहाँ पर दे दिया। अब हम चेक करेंगे, ये वाला आयरन को बंद कर देते हैं, ठीक है। ये वाला आयरन हमने बंद कर दिया है। अब हम इसको चेक करेंगे कंप्लीटली। अब हमको करना क्या है, इसके पीछे थोड़ा सा पेपर लगा देंगे, इससे ये शॉर्ट सर्किट ना हो, और हम अपने इसके हिसाब से समझेंगे।
ठीक है, इसके लिए हम थोड़ा सा एक डिब्बी का इस्तेमाल करेंगे, इससे इसके अंदर कोई शॉर्ट सर्किट ना हो, इसीलिए मैं इसको ऐसे फिट कर देता हूँ। ठीक है, छोटे भी छोटे भी टाइप के आते हैं ये बक कन्वर्टर, आप वो भी यूज कर सकते हो। मैं यहाँ पर लगाता हूँ। ठीक है, यहाँ पर मेरा लाइट जल गया है। अब मैं एक बार वोल्टेज को चेक कर लेता हूँ, सारे वोल्टेज। तो पहले हम वोल्टेज चेक करेंगे वही, ये भी आपका ऑन हो चुका है, मतलब ये काम कर रहा है। ये हमारा मीटर है। अब हम वोल्टेज को एक बार मेजर कर लेंगे। पहला वोल्टेज चेक करेंगे हम यहाँ पर, देखो हमको मिल रहा है। ठीक है, अब हमको चेक करना है, हमको यहाँ पर फाइव वोल्टेज मिलना चाहिए, क्योंकि अब हमने इस कन्वर्टर के थ्रू यहाँ वोल्टेज दिया, क्योंकि ये वाला सर्किट इसका खराब हो गया है और जो कि इसका छह लाख का आईसी है जो कि बाजार में मिलता नहीं है, इसीलिए हमने अलग से हमको यहाँ वोल्टेज मिल रहा है। अब हमको यही वोल्टेज इस आईसी की एक मिलना चाहिए, जब भी हमारा आउटपुट होगा डिस्प्ले को ऑन करने वाला वोल्टेज 3.3। तो हम इसको भी देख लेते हैं। ठीक है, तो हम माइनस को माइनस ले लेंगे और यहाँ से वोल्टेज चेक कर लेंगे। देखो हमको 5 वोल्टेज मिल रहा है, मतलब हमारा बक कन्वर्टर 5 वोल्ट हमको दिया। अब हमें आउटपुट में कितना मिलता है, जो कि हमें 3.3 कम से कम चाहिए अपने डिस्प्ले को ऑन करने के लिए। अब हम ये भी देख लेते हैं आउटपुट में कितना मिल रहा है। देखो ये रहा। ठीक है, हमको इसके आउटपुट में भी 3 वोल्टेज मिल रहा है। ठीक है, इसका मतलब हमारा डिस्प्ले ऑन हो गया होगा। ठीक है, एक बार चेक कर लेते हैं। देख सकते हैं हमारा डिस्प्ले ऑन हो चुका है। ठीक है, इस सर्किट को कंप्लीट करने के लिए हमको इतना वोल्टेज की आवश्यकता होती है। तो देख सकते हैं हमारा ये सर्किट ऑन हो चुका है। यहाँ पर ड्राइंग थोड़ा सा मिस्टेक हो सकता है, ठीक है, पर इस तरह से आईसी आपका काम करता है। तो हम इस तरह से अपने सर्किट को कंप्लीटली बना लेते हैं। आपको इस वीडियो से बहुत कुछ समझ में आया होगा, उम्मीद करता हूँ। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।